आज हम बनाएँगे सोयाबीन की ऐसी रेसिपी जो आप देखते ही तुरंत बनाने लगोगे और एक बार बना के खाई ना गाइज़ तो हर बार इस तरीके से बनाओगे और आपकी जीभ से स्वाद नहीं जाएगा। तो चलिए गाइस देरी किस बात की, करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना, कमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। तो चलिए करते हैं video start. Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. Soybean की रेसिपी बनाने के लिए गाइस यहाँ पे मैंने एक कटोरी सोयाबीन ले ली है। अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसकी जो अंदर की जितनी भी गंदगी है ना वो निकल जाए। तो चलिए मैं पहले इसको अच्छे से वॉश कर लेती हूँ। तो गाइस ये देखिए मैंने अच्छे से इसको वॉश कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं क्या करूँगी, इसको दस दस मिनट के लिए ना इसको अच्छे से भीगने देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो चलिए मैं एक प्लेट ले लूँगी और इसको ढक दूँगी और दस मिनट तक इसको अच्छे से भीगने देते हैं। सो गाइस दस मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और जो हमारी सोयाबीन है ना वो अच्छे से फूल चुकी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइस कितने अच्छे से फूल गई है ना और एकदम से सॉफ्ट हो चुकी है। तो चलिए पहले मैं इनका पानी निचोड़ लेती हूँ एक बाउल में। तो ये देखिए गाइस मैंने इसको अच्छे से पानी निचोड़ के और एक कटोरे में रख दिया। अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी जार में इसको अच्छे से चला लेंगे। इसको एकदम से फाइन नहीं करना, दरदरी इसको पीस लेना है सोयाबीन को। तो चलिए मैं इसको पीस लेती हूँ। सो गाइज ये देखिए हमने दरदरा अच्छे से पीस लिया है। तो हमें एकदम से फाइन नहीं करना था, इस तरीके से रखना है। तो आपको भी इस तरीके से इस रेसिपी के लिए रखना होगा। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, अब हम थोड़ी सी सब्जी काटने की तैयारी कर लेंगे। सो गाइज यहाँ पे मैंने सब्जी अच्छे से काट ली है। तो यहाँ पे जो अदरक लिया है ना मैंने तड़के के लिए, वो मैंने लंबे साइज़ में काटा है। तो ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने तीन टमाटर काट लिए थे लंबे साइज़ में। यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया था, तो मैंने पेस्ट कूट के बनाया, आप इसको पीस भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन ही ले ली थी प्याज, और प्याज को भी लंबे साइज़ में काटा है। दो हरी मिर्च ले ली थी और हरी मिर्च भी मैंने बारीक साइज़ में काट ली और हरा धनिया भी अच्छे से काट लिया। अब गाइज हमने यहाँ पर ली है हरी मटर। तो हरी मटर बाज़ार में अब आसानी से मिल जाती है क्योंकि ये मौसम चल रहा है मटर का। यहाँ पे मैंने ले ली है फ्रोज़न मटर, जो होती है ना सफल मटर, वो ले ली है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो गाइस गैस पे मैंने कढ़ाई रख ली है और कढ़ाई भारी तली की है, फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। तो चलिए अब हम इसमें डालेंगे तेल। तो गाइज़ यहाँ पे तेल हम सरसों का डाल देंगे। तो चलिए मैं इसमें अच्छे से तेल डाल देती हूँ और तेल आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। तो चलिए अब मैं इसको अच्छे से तेल को पका लेंगे। सो गाइज़ ये देखिए हमारा तेल बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो अब हम यहाँ डालेंगे आधी चम्मच हींग। तो हींग हमारी ज़्यादा तेज़ नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे पिसी हुई हींग डाल दूंगी आधी चम्मच। अब हम यहाँ डाल देंगे एक चम्मच जीरा। तो जीरा डालने के बाद इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब यहाँ पे हम ले लेंगे थोड़े से खड़े मसाले। खड़े मसाले में हमने तेजपान का पत्ता ले लिया है और इलायची ले ली है, एक दालचीनी ले ली है और लाल मिर्ची ले ली हमने और चार पांच मैंने काली मिर्ची ले ली है। तो ये अच्छे से हम इसको भून लेते हैं। खड़े मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं। तो गाइज़ एक बात का ध्यान रखना, आप खड़े मसाले ज़रूर डालना, इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए खड़े मसाले अच्छे से भून चुके हैं। तो यहाँ पे हम ले लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और डालने के बाद इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे। तो चलिए मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ।
सो गाइज़ ये देखिए हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से भुन चुका है, बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। तो यहाँ पे अब हम डाल देंगे प्याज और प्याज डालने के बाद गाइस इसको भी प्याज को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, इसमें अच्छे से भून लेंगे। तो चलिए मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ मिक्स करके, ये देखिए। सो गाइज़ ये देखिए हमारी प्याज बहुत ही अच्छे से भुन चुकी है, आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा आ चुका है प्याज का। तो गाइज़ इस दौरान हम डाल देंगे इसमें टमाटर और टमाटर हम सारे डाल देंगे इसमें और टमाटर डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले, ये देखिए। और मिक्स करने के बाद गाइज़ इसको हम अच्छे से फ्राई होने देंगे तब तक ये गल ना जाए। तो चलिए हम इसको अच्छे से फ्राई होने देते हैं। सो गाइज़ ये देखिए हमारे टमाटर बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं, आप देख सकते हैं कितने फ्राई हो चुके हैं अच्छे से। तो चलिए अब यहाँ पे हम बेसिक मसाले डाल देते हैं। तो एक चौथाई चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर और डेढ़ चम्मच डालेंगे हम धनिया पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और गाइस स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें नमक और दो चम्मच डालेंगे हम किचन किंग मसाला। ये बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस रेसिपी में। तो चलिए मैंने इसमें दो चम्मच डाल दिया मसाला किचन किंग वाला। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, ये देखिए। तो गाइज़ मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी। सो गाइज़ हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे मसाले में पानी को, ये देखिए इस तरीके से। और अच्छे से हम इसको भूनने देंगे मसाले को ताकि अच्छे से हमारा तेल छोड़ दे मसाला। तो चलिए इसको अच्छे से हम भूनने देते हैं। सो गाइज़ ये देखिए हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से भुन चुका है, आप देख सकते हैं चारों तरफ से तेल छोड़ दिया है मसाले ने। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे सोयाबीन जो हमने ग्राइंड की थी। तो ये देखिए गाइस हमने सोयाबीन इसमें डाल दी है अच्छे से और डालने के बाद इसको अच्छे से हम मसाले में मिक्स कर लेंगे। तो चलिए मैं इसको अच्छे से पहले स्पैचुला से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, तो गाइस बहुत ही अच्छे से मिक्स हो रहा है। तो गाइस हम ये बनाने जा रहे हैं soyabean keema. आप soyabean keema भी कह सकते हैं, आपको सोयाबीन भुर्जी भी कह सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है, ये देखिए गाइस। तो गाइस आप इस तरीके से अपने घर में बना के खा सकते हैं। तो अभी ये अधूरी बनी है, अभी पूरी तरीके से नहीं बनी है। तो चलिए इसको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो ये बातों ही बातों में हमारी बहुत ही अच्छे से मसाले में मिक्स हो चुकी है, आप देख सकते हैं सोयाबीन। तो चलिए अब हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे मटर। तो गाइज़ मटर डाल के बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगती है, तो आप ज़रूर डालना इसमें मटर। तो ये देखिएगा इसमें मैंने मटर इसको अच्छे से डाल दिया है। अब इसको हम स्पैचुला से अच्छे से मटर को भी मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए गाइस मिक्स कर लेती हूँ मैं पहले। और गाइज़ अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे क्योंकि ये अभी ड्राई ड्राई हो रही है ना, तो ये ड्राई बिल्कुल भी नहीं होने की। तो चलिए मैं इसमें थोड़ा सा पहले पानी ऐड कर लेती हूँ। पानी हम यहाँ पे पूरा डेढ़ गिलास लेंगे, तो एक गिलास पानी मैंने डाल दिया है। अब स्पैचुला से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे सोयाबीन पानी एब्जॉर्ब ज़्यादा करता है, इसलिए हमने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी डाल देना है। तो गाइज़ अब मैं इसमें आधा गिलास पानी और ऐड करूँगी। तो ये देखिए गाइज़ आधा गिलास पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद गाइज़ इसको हम अच्छे से खदके लगने देंगे ताकि हमारी जो सोयाबीन की जो कीमा है ना, या भुर्जी भी कह सकते हैं, बहुत ही अच्छे से बन जाए। तो चलिए मैं इसको खदका लगा लेती हूँ। सो गाइज़ ये देखिए कीमा बोल सकते हैं या भुर्जी भी बोल सकते हैं आप सोयाबीन की। तो यहाँ पे पानी एकदम से सोख लिया है, आप देख सकते हैं एकदम से ड्राई हो चुकी है और कितनी अच्छी बनी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं पहले स्पैचुला से अच्छे से इसको चला लेती हूँ। तो ये देखिए गाइस एकदम से ड्राई हो चुकी है और बहुत ही अच्छे से बन चुकी है। तो चलिए अब देरी ना करके इसमें हम खुशबू और सुंदरता के लिए डाल देंगे हरे धनिए की पत्तियाँ। तो यहाँ डाल दी है मैंने और इसको अच्छे से स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिएगा इस तो हमारी एकदम से परफेक्ट तरीके से ये बन चुकी है। तो आप कीमा भी बोल सकते हैं, आप इसको सोयाबीन की भुर्जी भी बोल सकते हैं। तो गाइस बहुत ही अच्छे से बनी है, तो आप भी अपने घर में इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही यमी टेस्टी लगती है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसकी फ्लेम को कर देंगे ऑफ और इसको कर लेंगे हम सर्व। सो गाइज ये देखिए गर्मा गर्म हमने सोयाबीन का कीमा सर्विंग बोल में कर दिया है। तो अभी हमारी ये पूरी तरीके से नहीं बनी है। तो चलिए अब हम चलते हैं फिर से अपनी गैस की तरफ। सो गाइज हमने गैस पे तड़का वाला कटोरा रख दिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे देसी घी। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पे देसी घी डाल के और इसका अच्छे से हम तड़का बना लेंगे। तो घी हमने अच्छे से इसमें सारा डाल दिया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब देरी ना करके फटाफट से हम इसमें जो हमने जो अदरक काटा था ना लंबे साइज़ का, तो वो डाल देंगे हम इसमें। डालने के बाद इसको अच्छे से हम अदरक को भून लेंगे। और गाइस अदरक को अच्छे से भून जाएगा तो अब हम यहाँ पे डालेंगे हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अच्छे से हम इसको भी भून लेते हैं। तो ये देखिए गाइस बहुत ही अच्छे से हमारा ये भून रहा है। सो गाइस अदरक और हरी मिर्ची हमारी बहुत ही अच्छे से भुन चुकी है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे करी पत्ता और करी पत्ता डालने के बाद इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे। सो गाइस ये देखिए करी पत्ता हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो यहाँ पे हमने गैस को अच्छे से बंद कर दिया है। अब क्या करेंगे हम, थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे। तो गाइस ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा ठंडा हो चुका है। अब यहाँ पे एक चम्मच डाल देंगे हम कश्मीरी मिर्च, तो इससे बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है हमारे तड़के में। तो ये देखिएगा इसको अच्छे से हम घुमा देंगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है ना। तो चलिए अब देरी ना करके फटाफट से अपने कीमे हम तड़का लगा देते हैं। तो ये देखिए गाइस बहुत ही अच्छे से हमारा जमाजम तड़का लग गया है। आप देख सकते हैं कितना यमी लग रहा है ना, एकदम से टेस्टी लग रहा है। तो चलिए मैं थोड़ा सा चम्मच से इसको डाल के इसको अच्छे से साइड में सेट कर लेती हूँ। ये देखिए गाइस कितना प्यारा लग रहा है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही यमी टेस्टी हमारा ये कीमा बनके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं गाइस। तो गाइस ये तड़का डालने के बाद चार चांद लग जाते हैं इस कीमे में। तो आप भी अपने घर में इस तरीके से बना सकते हैं और खा सकते हैं, बहुत ही यमी टेस्टी बनता है। अब हम इसके ऊपर हरे धनिया की पत्तियों से अच्छे से गार्निश कर लेते हैं। तो गाइज़ ये देखने में तो सुंदर है ही, बट खाने में बहुत ही टेस्टी था। तो गाइज़ आप अपने घर में इस तरीके से बना सकते हैं। अगर घर में कोई सब्जी पसंद पसंद नहीं आती है बच्चों को या समझ नहीं आ रहा कि क्या बनाए, तो आप इस तरीके से सोयाबीन का कीमा बना सकते हैं। गाइज़ बहुत टेस्टी लगता है, घर आए मेहमान को भी आप खिला सकते हैं। बहुत यूनिक रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करना अपने घर में। सो गाइज़ आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर बनता है। भर भर के लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि सोयाबीन का कीमा आपको कैसा लगा। और गाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बना सकें और खा के इंजॉय ले सकें। सो गाइज़ फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ, और ढेर सारा प्यार देना, ढेर सारा आशीर्वाद देना। और गाइज ऐसे मिलते रहेंगे न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.